आज तक कोई भी कलास परवत पर नहीं चढ़ पाया है कलास परवती इन दुद्रम में बहुत ज्यादा महतोर रखता है और कलास परवत को सिवकान निवास्थान भी माना जाता है जब भी कोई वैक्ति कलास परवत पर चढ़ने कोशिश करता है वह थोड़ा उपर जाते ही दिसाहीन हो जाता है उसे दिखना बंद हो जाता है उसकी दिल की दड़कने भी ज्यादा तेज हो जाती है और दिसाहीन होने के कारण वह आगे नहीं बढ़ पाता और ऐसी स्थिति में किलास परवत पर चड़ना मानों अपनी मौत को दावत देनी जैसा है इसलिए कोई भी वैक्ति आज तक किलास परवत पर नहीं चड़ पाया अगर आप को में वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जूर करना चाहिए जो हम जेक साहिए